बड़ी ब्रेकिंग और कई लोगों के लिए शॉकिंग न्यूज आ रही है दर्शकों। ये न्यूज है कि BJP की तेज तर्रार हिंदूवादी नेता Uma Bharti ने खुद ही हिंदू धर्म छोड़ दिया है और जैन धर्म को अपना लिया है। आपको आश्चर्य हो रहा होगा ना, लेकिन आप अगर दो दिन के भीतर किए गए उनके दो दर्जन से ज्यादा ट्वीट को इकट्ठा करके पढ़ेंगे और समझेंगे तो पता चल जाएगा कि उन्होंने भी जातिवाद से तंग आकर आखिर हिंदू धर्म छोड़ ही दिया। उनके ट्वीट में लिखा है कि मेरे गुरु ने 30 साल पहले मुझसे कहा था कि सारे विश्व के साथ अपने परिवार पर भी दया और करुणा रखना, किंतु आसक्ति या मोह मत रखना। उसी बात को 30 साल बाद श्री विद्यासागर महाराज जी ने विस्तार दिया। भारती भारत की है, सबकी दीदी मां बन जाओ। इन तमाम ट्वीट्स में जहां वो जैन मुनि से दीक्षा लेने और उस पर अमल करने की बात कह रही हैं, वहीं वो अपनी पार्टी पर भेदभाव और उपेक्षा का आरोप भी लगाती नजर आ रही हैं। उन्होंने लिखा कि जिस परिवार में जन्मी मेरे भाइयों एवं भतीजे भतीजियों ने मुझे राजनीति में बहुत बड़ा सहारा दिया, कई बार तो अपनी जान दांव पर लगा दी। झूठे केस, प्रताड़नाएं, कई परेशानियां भाजपा और कांग्रेस दोनों की सरकार के समय में झेली। आपको बता दें कि हाल ही में Uma Bharti के रिश्तेदार प्रीतम लोधी को भी BJP ने निकाल दिया था, क्योंकि उन्होंने ब्राह्मणों को कर्मकांडी और लालची कह दिया था। बागेश्वर धाम के एक कथावाचक ने तो उनकी सुपारी तक दे दी थी। तब से ही वे और उनका परिवार अपनी लोधी जाति की उपेक्षित स्थिति को लेकर जागृत होने लगा था। उन्होंने महसूस किया कि हिंदू होते हुए भी वे जाति के कारण किस तरह से प्रताड़ित किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि विजया राजे सिंधिया के सानिध्य में उन्होंने BJP का राजनीतिक सफर शुरू किया था और वाजपेयी सरकार में वो मानव संसाधन विकास, पर्यटन, युवा मामले और खेल और अंत में कोयला और खदान जैसे विभिन्न राज्य स्तरीय और कैबिनेट स्तर के विभागों में उन्होंने कार्य किया। उनका नाम आरएसएस के सदस्य गोविंदाचार्य से भी कई मामलों में जुड़ा। Uma Bharti BJP के लिए फायर ब्रांड नेता भी बन गई थी। राम जन्मभूमि आंदोलन में Uma Bharti ने प्रमुख भूमिका निभाई थी। उनका दिया हुआ नारा रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे काफी प्रचलित हुआ था। इसके बाद वो और आडवाणी भी जेल गए थे। लेकिन जैसे जैसे राम मंदिर मुद्दे का लाभ सरकार बनाने में होने लगा, वैसे वैसे Uma Bharti और गोविंदाचार्य जैसे नेताओं को किनारे लगाने का काम भी शुरू हो गया था। इधर पार्टी में अपनी उपेक्षा से मायूस होकर वो लिखती हैं कि आज देव दीपावली है।
देखिए, इस ट्वीट में आप समझ सकते हैं कि उनकी क्या स्थिति है, वो किस तरह से अलग कर दी गई है या अकेले पड़ गई हैं। वो लिखती है कि आज देव दीपावली है, भगवान कार्तिक स्वामी आज असुरों को पराजित करके हिमालय की ओर वापस लौटे। उनके इतने पराक्रम के बाद भी जब वो हिमालय की ओर लौटे तो अकेले पड़ गए। 2019 से पहले गंगा किनारे की यात्रा के लिए और अब शराब के खिलाफ अपने अभियान के लिए भगवान का एवं लोगों का साथ तो रहा, किंतु मेरी अपनी पार्टी BJP मेरे इन दोनों अभियानों के प्रति कार्यक्रम की दृष्टि से बिल्कुल तटस्थ रही। निजी तौर पर मेरे पार्टी के नेता और कार्यकर्ता इन दोनों अभियानों के लिए मेरे प्रति सम्मान और समर्थन दिखाते हैं, किंतु पार्टी के तरफ से कोई विशेष आयोजन इन विषयों को लेकर नहीं होता है। मैं कल चंद्रग्रहण के बाद नागपुर होकर अमरकंटक के आसपास अज्ञातवास में रहते हुए मंडराते रहूंगी। वहीं आगे वे BJP को चेतावनी देते हुए लिखती हैं कि दत्त पूर्णिमा यानी 8 दिसंबर तक प्रतीक्षा करती हूं कि केंद्रीय स्तर पर हमारी पार्टी और राज्य स्तर पर हमारी मध्य प्रदेश की सरकार क्या नीति बनाती है। मसला गंभीर है। अब 8 दिसंबर के बाद संवाद करेंगे, ये उनका आखिरी ट्वीट है। ये बात बहुत ही गंभीर है। उनके ट्वीट से ये तो साफ हो गया कि पार्टी के साथ उनका कुछ भी ठीक-ठाक नहीं चल रहा है। वहीं पार्टी में उनकी सुनवाई भी नहीं हो रही है और इसीलिए उन्होंने उनकी बात को उठाने के लिए सोशल मीडिया का धन्यवाद भी किया। उमा भारती का इस तरह जैन धर्म स्वीकार करना एक तरह से हिंदू धर्म त्यागने जैसा ही है। भारत के इतिहास में हिंदू धर्म त्याग कर अन्य धर्मों को स्वीकारने में जो नाम सबसे ज्यादा चर्चित और आदरणीय है वो है डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का, जिन्होंने बाकायदा ऐलान करके हिंदू धर्म त्यागा और बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी। लेकिन उस समय धर्म परिवर्तन का मूल आधार भी तब भी हिंदू धर्म की कुरीतियां और जाति आधारित भेदभाव वाली वर्ण व्यवस्था ही था। अब उमा भारती का ये परिवर्तन आप इसको किस तरह से देखते हैं, आप अपनी राय जरूर हमें बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।